एक बार की बात है, बहुत पुरानी बात है। एक सुंदर और विशाल राज्य था जहां एक भव्य महल खड़ा था। इस महल में एक सुंदर राजकुमार रहता था। राजकुमार का नाम अर्जुन था। वह न केवल अपने रूप और सौंदर्य के लिए प्रसिद्ध था, बल्कि उसकी बुद्धिमानी और साहस के लिए भी जाना जाता था। अर्जुन का एक ही सपना था, वह एक असली राजकुमारी से शादी करना चाहता था। वह एक ऐसी राजकुमारी चाहता था जो न केवल सुंदर हो बल्कि दिल से भी सच्ची हो। लेकिन उसे समझ नहीं आ रहा था कि असली राजकुमारी कैसे ढूंढे। उसने अपने राज्य के हर कोने में खोज की, लेकिन उसे कोई भी राजकुमारी पसंद नहीं आई। वह बहुत दूर दूर तक गया। उसने कई राज्यों की यात्रा की, जंगलों और पहाड़ों को पार किया और हर जगह राजकुमारियों से मिला, लेकिन हर बार उसे निराशा ही मिली। कोई भी राजकुमारी उसकी उम्मीदों पर खरी नहीं उतरी। वह हर शाम उदास होकर लौटता था। कोई भी राजकुमारी उसे पसंद नहीं आई। कुछ राजकुमारियां बहुत घमंडी थीं, कुछ बहुत ही साधारण और कुछ में वह सच्चाई नहीं थी जो वह ढूंढ रहा था। राजकुमार बहुत उदास हो गया। उसे लगने लगा कि शायद उसकी खोज कभी पूरी नहीं होगी। वह अपने महल के गलियारों में अकेला घूमता रहता था। उसकी मां रानी भी परेशान थी। वह अपने बेटे की उदासी देखकर चिंतित हो गई थी। उसने कई बार अर्जुन को समझाने की कोशिश की, लेकिन वह अपने निर्णय पर अडिग था। क्या उन्हें कभी सच्ची राजकुमारी मिलेगी? रानी ने अर्जुन से कहा, बेटा धैर्य रखो। सच्ची प्रेमिका की खोज आसान नहीं होती, लेकिन जब वह मिलेगी तो तुम्हारा जीवन खुशियों से भर जाएगा। अर्जुन ने अपनी मां की बातों से प्रेरित होकर एक बार फिर से अपनी खोज शुरू करने का निर्णय लिया। उसने अपने घोड़े पर सवार होकर एक नई यात्रा की शुरुआत की, इस उम्मीद में कि इस बार उसे उसकी सच्ची राजकुमारी मिलेगी। इस बार उसने न केवल राजकुमारियों से मिलने का निर्णय लिया, बल्कि आम लोगों से भी बातचीत की। उसने सोचा कि शायद उसकी सच्ची राजकुमारी किसी साधारण परिवार से हो सकती है। उसने कई गांवों में जाकर लोगों की मदद की, उनकी kahaniyan सुनी और उनके साथ समय बिताया। धीरे धीरे उसे एहसास हुआ कि सच्ची सुंदरता और सच्चाई केवल राजकुमारियों में ही नहीं, बल्कि आम लोगों में भी हो सकती है। एक दिन उसने एक साधारण गांव में एक लड़की से मुलाकात की। वह लड़की न केवल सुंदर थी, बल्कि उसकी आंखों में सच्चाई और दिल में दया थी। अर्जुन को लगा कि शायद उसकी खोज अब पूरी हो गई है। उन्होंने एक दूसरे के साथ समय बिताया और धीरे धीरे अर्जुन को यकीन हो गया कि यही वह सच्ची राजकुमारी है जिसकी उसे तलाश थी। उसकी मां की बातें सच साबित हुई। सच्ची प्रेमिका की खोज आसान नहीं होती, लेकिन जब वह मिलती है तो जीवन खुशियों से भर जाता है। अर्जुन अपनी सच्ची राजकुमारी के साथ महल लौट आया। रानी ने उन्हें देखकर खुशी से आशीर्वाद दिया। अब महल में खुशियों का माहौल था और अर्जुन और उसकी सच्ची राजकुमारी ने मिलकर एक नए जीवन की शुरुआत की।
एक रात बहुत बड़ा तूफान आया। बिजली कड़क रही थी और बादल गरज रहे थे। अचानक महल के दरवाजे पर जोर से आवाज हुई। राजा ने दरवाजा खोला। वहां एक लड़की खड़ी थी, पूरी तरह से भीगी हुई। वो कह रही थी कि वो एक राजकुमारी है। राजकुमारी पूरी तरह से भीग चुकी थी। बारिश की बूंदें उसके चेहरे पर गिर रही थीं और उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी। वो ठंड से कांप रही थी, लेकिन उसकी आंखों में एक दृढ़ता थी जो किसी साधारण लड़की में नहीं होती। उसके बाल बिखरे हुए थे, जैसे उसने कई दिनों से कंघी नहीं की हो। हर एक बाल उसकी कठिनाइयों की कहानी कह रहा था, लेकिन उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी और उसके कपड़े फटे हुए थे। ऐसा लग रहा था जैसे उसने कई दिनों से आराम नहीं किया हो। उसके कपड़ों की हालत देखकर कोई भी समझ सकता था कि उसने बहुत कठिन समय बिताया है, लेकिन वो बहुत ही सुंदर और शांत दिख रही थी। उसकी सुंदरता में एक अलग ही आकर्षण था जो उसकी कठिनाइयों को भी छिपा नहीं सकता था। उसकी आंखों में एक गहराई थी जो उसकी आत्मा की शक्ति को दर्शा रही थी। रानी ने सोचा, हो सकता है कि ये एक असली राजकुमारी हो। रानी ने उसकी आंखों में देखा और महसूस किया कि इस लड़की में कुछ खास है। उसकी आंखों में एक सच्चाई थी जो किसी भी झूठ को छिपा नहीं सकती थी। रानी ने सोचा कि वो इस लड़की की परीक्षा लेंगी। उन्होंने सोचा कि अगर ये सच में एक असली राजकुमारी है तो वो किसी भी परीक्षा में सफल हो जाएगी। रानी ने एक योजना बनाई जिससे वो इस लड़की की सच्चाई का पता लगा सकें। उन्होंने अपने सेवकों को बुलाया और उन्हें निर्देश दिए कि वे इस लड़की के लिए एक विशेष बिस्तर तैयार करें। रानी ने सोचा कि अगर ये लड़की सच में एक असली राजकुमारी है तो वो इस बिस्तर पर सोने के बाद भी आराम महसूस नहीं करेगी। रानी ने अपने सेवकों को निर्देश दिया कि वो बिस्तर के नीचे एक मटर का दाना रखें और उसके ऊपर कई गद्दे बिछा दें। रानी ने सोचा कि अगर ये लड़की सच में एक असली राजकुमारी है तो वो इस मटर के दाने को महसूस कर लेगी और उसे नींद नहीं आएगी। रानी ने अपनी योजना को अंजाम दिया और अब वो इस लड़की की परीक्षा का इंतजार कर रही थी। रानी राजकुमारी को एक खास कमरे में ले गई। इस कमरे में बहुत सारे गद्दे और रजाई वाले बिस्तर थे, लेकिन रानी ने सबसे नीचे एक छोटी सी मटर रख दी। क्या राजकुमारी को मटर का पता चलेगा? सेक्शन 5, एक बेचैन रात। राजकुमारी पूरी रात बिस्तर पर करवटें बदलती रही। उसे नींद नहीं आ रही थी। बिस्तर बहुत ही असहज था। उसे ऐसा लग रहा था जैसे उसके नीचे कोई चीज चुभ रही है। सुबह हुई तो राजकुमारी बहुत थकी हुई थी। सुबह रानी ने राजकुमारी से पूछा, क्या तुम्हें अच्छी नींद आई? राजकुमारी ने कहा, नहीं, मुझे बिल्कुल भी नींद नहीं आई। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरे बिस्तर में कोई सख्त चीज है। मेरी पूरी रात बेचैनी में कट गई।
रानी मुस्कुराई। उसकी मुस्कान में एक विशेष चमक थी, जैसे उसे किसी गहरे रहस्य का पता चल गया हो। वह जानती थी कि उसकी खोज अब समाप्त हो चुकी है। उन्हें समझ आ गया था कि यह लड़की एक असली राजकुमारी है। उसकी आंखों में सच्चाई और दिल में निष्ठा थी। रानी ने महसूस किया कि इस लड़की, यह वही है जिसे मैं इतने समय से ढूंढ रहा था। उसकी खुशी का ठिकाना नहीं था। उसे आखिरकार अपनी सच्ची राजकुमारी मिल गई थी। राजकुमार ने राजकुमारी का हाथ थाम लिया और उसे अपने महल में ले गया। वहां उन्होंने एक भव्य समारोह का आयोजन किया जिसमें पूरे राज्य ने भाग लिया। सभी ने मिलकर इस खुशी के मौके को मनाया। राजकुमारी और राजकुमार ने एक दूसरे से वादा किया कि वे हमेशा एक दूसरे का साथ देंगे और अपने राज्य को खुशहाल बनाएंगे। इस प्रकार उनकी कहानी एक सुखद अंत के साथ समाप्त हुई और वे हमेशा के लिए खुशी खुशी रहने लगे। राजकुमार और राजकुमारी ने शादी कर ली। वे हमेशा के लिए खुश रहे। यह कहानी हमें सिखाती है कि सच्ची सुंदरता अंदर से होती है। हमें लोगों को उनके रूप रंग से नहीं, बल्कि उनके गुणों से आंकना चाहिए।